KaustubhPonkshe Pune इनका सवाल है, जीवन में पैसों का कितना महत्व है? आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। आज के ज़माने में, आज के ज़माने में हम पैसों को बहुत महत्व देते हैं, पहले भी देते आए हैं, लेकिन पहले पैसों के साथ में बाकी चीज़ों को प्राथमिकता देते थे। आज के ज़माने में हम पैसों को बहुत महत्व देते हैं और ये केवल हमारी गलती नहीं है, हमारी अर्थव्यवस्था का वो हिस्सा है। कैपिटलिज्म का जब बोलबाला होता है, जिसे हम भांडवल तंत्र कहते हैं, तो ये उसकी खासियत होती है कि वो अपने फायदे के लिए पूरे जनता का, जो उसके ग्राहक है, उनका मानस ही बदलता है और इस ढंग से प्रचार तंत्र का उपयोग करता है कि पैसों को बहुत महत्व प्राप्त हो, क्योंकि पैसे प्राप्त करने के लिए, पैसों के जरिए पैसे प्राप्त करने के लिए ही तो ये तंत्र चलता है। तो आम जनता की, आम ग्राहक की ये मानसिकता वो तैयार करता है कि आप पैसों को बहुत महत्व दो। शायद सौ साल पहले हमारे मिडिल क्लास में, पचास साल पहले मिडिल क्लास में शायद पैसों को थोड़ा कम महत्व था, बाकी चीज़ों को ज़्यादा महत्व था। लेकिन अभी खुली अर्थव्यवस्था स्वीकारने के बाद तो पैसों को बहुत महत्व प्राप्त हुआ। यानी ये, ये जो बदलाव आया है वो तो हर व्यक्ति महसूस करता है, मेरे जैसा व्यक्ति भी बहुत तीव्रता से महसूस करता है। मेरे जीवन में मैंने जब 1982 में अखिल भारतीय andhashraddha nirmulan समिति का काम शुरू किया तो ये सार्वजनिक काम है, इसलिए जबकि कई लोगों का बहुत ज़्यादा कड़ा विरोध रहता था, इसके बावजूद लोग बहुत मदद करते थे। कोई हॉल फुकट में उपलब्ध करा देगा, लाउडस्पीकर वाला कम पैसे लेगा। अब व्याख्यान के लिए तो खर्चे आते हैं, लेकिन ऐसे कम खर्चों में बहुत काम हो जाता था। आज ऐसी स्थिति है, पहले जितना, जितना तीव्र विरोध रहता था उतना तीव्र विरोध नहीं है, काम के लिए एप्रिसिएशन भी है। इसके बावजूद आज कोई फोकट हॉल देने के लिए तैयार नहीं होता है, लाउडस्पीकर वाला एक पैसा कम करने के लिए तैयार नहीं होता है। वो मन से कहता है, मुंह पर कहता है कि भाई मैं, हम जानते हैं कि आपका काम बहुत अच्छा है, लोगों के लिए करते हो, लेकिन मैं क्या करूं, ये मेरा व्यवसाय है। तो ये पूरी मानसिकता सबकी बदल गई है।
आजकल बड़े पैमाने पर पैसे कमाने के लिए, पैसे प्राप्त करने के लिए हमें ये करना है, वो करना है, वो करना है, ये सब वातावरण से हम तक पहुंचाया जाता है, थोपा जाता है, इवन पर्सनालिटी डेवलपमेंट के क्षेत्र में भी। तो इसके परिणाम ऐसे होते हैं कि पहले ही हमको हमारे व्यावहारिक जीवन में पैसों की आवश्यकता, पैसों का महत्व बार-बार महसूस होता है और ये पूरे वातावरण से, कैपिटलिस्टिक वातावरण से पूरी तरह से पैसों का महत्व, बहुत महत्व है, ये साइकोलॉजिकली बार-बार हमारे ब्रेन पर बम्बार्ड होते रहता है। उस कारण भी हम उसको बहुत ज़्यादा महत्व देने लग गए हैं। थोड़ा शांति से सोचे तो पैसों का क्या महत्व है। ये ठीक है कि आम इंसान को जीने के लिए, एक अच्छा जीवन जीने के लिए पैसों की आवश्यकता होती है, लेकिन एक बार उसकी प्राथमिक आवश्यकताएं पूरी हो जाए, मिनिमम लग्जरियस जो आवश्यकता है वो पूरी हो जाए, उसके बाद में ये पैसे आपके जीवन में कोई रोल प्ले नहीं कर सकते हैं। ये पैसे आपके जीवन का आनंद नहीं बढ़ा सकते हैं। ये पैसे आपके जीवन में सुख निर्माण नहीं कर सकते हैं। यानी जो प्राथमिक आवश्यकताएं हमारी है, रहने के लिए ठीक ठाक घर चाहिए, खाने पीने के लिए कोई अड़चन ना आ जाए, जो कुछ चीज़ें हम स्मूथली करना चाहते हैं वो आसानी से कर सके, इतना पैसा एक बार उस व्यक्ति के पास आने के बाद आगे आने वाले अतिरिक्त पैसे का उसको कोई उपयोग नहीं होता है। ज़्यादा से ज़्यादा वो ऊंची शराब पिएगा, कहीं पैसे उड़ाएगा, उससे अतिरिक्त सुख नहीं प्राप्त कर सकता है। वो मान सकता है कि मैंने ऊंची शराब पी इसलिए मैं ज़्यादा सुखी हुआ हूं। उल्टा शराब की लत लग जाएगी, पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। अतिरिक्त पैसों से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है। ये अगर इंसान समझ नहीं पाया तो जिस लिए वो पैसे प्राप्त करता है, पैसे प्राप्त कर कर कर, कर भी वो उद्देश्य उसका कभी सफल नहीं होता है। अब किसी से भी पूछिए कि आप पैसे क्यों प्राप्त करना चाहते हो, ज़्यादा पैसे कमाना क्यों चाहते हो, वो कहेगा मुझे सुखी होना है इसलिए करना चाहता हूँ। बहुत पैसे कमाने के बाद कभी इंसान सुखी नहीं होता है, क्योंकि सुख पैसों की परे की चीज है। सुख कहां से प्राप्त होता है? ये बात सही है कि खाना पीना इसमें से सुख प्राप्त होता है, सेक्स से सुख प्राप्त होता है।
लेकिन अगर हमारे जीवन में कोई रिलेशन ना रहे, अच्छी फैमिली ना रहे, अच्छे मित्र ना रहे, अच्छा फैमिली सपोर्ट ना रहे, तो केवल सेक्स सुख नहीं दे सकता है, केवल खाना पीना सुख नहीं दे सकता है। हमें अच्छी आदतें न रहे, आनंद प्राप्त करने की अलग अलग क्षमताएँ न रहे कि हम सिनेमा देखते हैं आनंद प्राप्त करते हैं, नाटक देखते हैं आनंद प्राप्त करते हैं, किताब पढ़ते हैं आनंद प्राप्त करते हैं, ज्ञान भी बढ़ाते हैं। ये अगर साधन हमारे पास उपलब्ध नहीं है, आनंद प्राप्त करने के तरीके अगर वो पैसों से नहीं प्राप्त होते हैं सभी, ये अलग अलग तरीके जिसको हम कल्चराइजेशन कहते हैं, इसके आधार पर हमने आनंद प्राप्त करने के तरीके ढूंढे हैं, ईजाद किए हैं और अपने जीवन को समृद्ध बनाया है। तो पैसों की एक लिमिट तक आवश्यकता है, यहाँ तक ठीक है, उतना ही महत्व हमारे जीवन में हमने पैसों को देना चाहिए। पैसे कमाने के लिए पूरी जिंदगी खर्च कर डाले, रात दिन मेहनत करे, रात दिन मेहनत करे, फिर कहें कि मैं पैसे बहुत प्राप्त करूँगा और सुखी बनूँगा। पैसे प्राप्त है, बहुत पैसे है, लेकिन पैसे खर्च करने के लिए समय नहीं है। बहुत अच्छा सिनेमा आया है लेकिन देखने के लिए समय नहीं है। मित्रों के जरिए सुन रहा हूं कि बहुत अच्छा फिल्म है लेकिन मैं देख नहीं पा रहा हूं क्योंकि मेरे पास समय नहीं है। बीबी बहुत अच्छी है, बहुत पैसे हैं इसलिए बीबी भी बहुत अच्छी मिल गई है, समाज की व्यवस्था है वैसे, लेकिन बीबी के साथ समय गुजारने के लिए समय नहीं है। बच्चे हैं लेकिन बच्चों के साथ में गुजारने के लिए समय नहीं है। तो ये पैसों का क्या करोगे आप? ये पैसों का क्या उपयोग है? इसलिए पैसों के लिए मैं जी नहीं रहा हूं, मैं एक अच्छा जीवन जीना चाहता हूं, इसलिए मुझे कुछ पैसों की जरूरत है, इसलिए मैं पैसे कमा रहा हूं। ये अगर सेकंड एटीट्यूड हम रखें कि मुझे एक अच्छा जीवन जीना है, सुखी जीवन जीना है, इसके लिए पैसों की आज के ज़माने में आवश्यकता होती है और इसलिए मैं पैसे कमा रहा हूं, लेकिन अच्छा जीवन जीने के लिए पैसे कमा रहा हूं, पैसों के लिए मैं नहीं जी रहा हूं। ये अगर भान हमेशा हमारे मन में हम उत्पन्न कर पाए, अपने आप को बैलेंस कर पाए, तो मित्रों वो पैसों की भी अहमियत हमारे जीवन में हो सकती है, वो पैसों का महत्व भी हमारे जीवन में हो सकता है, अगर उस मर्यादा में उसके तरफ हम देखेंगे तो। नहीं तो जिंदगी भर पैसे कमाते रहेंगे, पैसे कमाते रहेंगे, जाने अनजाने में पैसों के लिए हम हो जाएँगे। आजकल जो ये अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में बच्चे काम करते हैं, यानी आज की पीढ़ी काम करती है, जनरेशन काम करती है, आईटी में काम करते हैं, सोलह सोलह घंटे काम करते हैं। उनके साथ में जब मेरी बातचीत होती है तो हम बोलते हैं, भाई क्यों कितना इतना काम क्यों करते हो, रात दिन काम क्यों करते हो? नहीं, मुझे प्रगति करनी है। प्रगति यानी क्या? मुझे ऊंचे ओहदे पर जाना है। ऊंचे ओहदे पर जाने के बाद क्या होता है? नहीं, उसके बाद में मुझे मैनेजर बनना है। ठीक है, मैनेजर बनने के बाद क्या होता है? <coughs> आखिरी का जवाब होता है कि मुझे सुखी बनना है। भाई तो साठवें साल के बाद में, सत्तरवें साल के बाद में सुखी बनेगा, तब तक केवल सुखी बनने के लिए जीते रहेगा या आज ही सुखी बनते बनते जिएगा? ये हमें सवाल बार बार पूछना पड़ेगा, उसका जवाब ढूंढना पड़ेगा और उस ढंग से हमको जीना पड़ेगा। इसके लिए, जीने के लिए पैसों की आवश्यकता है। इतना ही महत्व हमने पैसों को देना चाहिए। इससे ज़्यादा जब हम महत्व देते हैं तो पैसों का कोई उपयोग बचता नहीं है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।